Bihar board से संबंधित सूचनाओं के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल।
हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आज के इस महत्वपूर्ण वीडियो में। दोस्तों, अगर आप भी 2021 में Bihar board से मैट्रिक या फिर इंटर का बोर्ड एग्जाम देने वाले हैं तो आज का यह वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि आपको बता दें Bihar board के द्वारा मैट्रिक और इंटर के छात्रों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण सूचना जारी किया गया है, जिसको जान लेना दोस्तों आप लोगों के लिए काफ़ी ज़रूरी है। तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। और आपको बता दें कि इस चैनल पर इंटरमीडिएट बोर्ड एग्जाम के बेहतर तैयारी के लिए सभी सब्जेक्ट के सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव का तैयारी करवाया जा रहा है। तो अगर आप अभी तक नहीं देखे हैं तो आप इस चैनल के प्ले लिस्ट में जा कर के देख सकते हैं, जो कि आपके एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। और अगर आप अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं और इस वीडियो के नीचे अगर लाल रंग का सब्सक्राइब का बटन दिख रहा है तो उस पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बगल में घंटी का निशान आएगा, उस पर क्लिक करके ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा, ताकि आगे आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरे पास जो है यहाँ पर हिंदुस्तान का पेपर है और यह कोई गलत न्यूज़ नहीं है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यह जो पेपर है क्लियरली आप देख सकते हैं गुरुवार तेईस जुलाई 2020 का ही पेपर है। कोई भी गलत खबर इस चैनल पर नहीं दिया जाता। तो चलिए देखते हैं कि आखिर जो है क्या महत्वपूर्ण जो है सूचना जो है आप लोगों के लिए निकल करके यहाँ पर आ रहा है। पहले हम लोग जो है देखेंगे मैट्रिक के बारे में, फिर आप लोग का इंटर वाले का फिर क्या करेंगे कि क्या महत्वपूर्ण सूचना इंटर वालों के लिए भी जो है बताएंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले मैट्रिक के छात्र जो है क्लियरली जो है देख सकते हैं, बताया गया है कि डम्मी रजिस्ट्रेशन कार्ड की कॉपी अपने पास रखे छात्र। जो आप लोग डम्मी रजिस्ट्रेशन कार्ड जो है डाउनलोड किए हैं उसका आपको रखना है। तो चलिए डिटेल में जानते हैं कि आखिर जो है इसका आ, क्या कारण है, क्या अर्थ है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि डम्मी रजिस्ट्रेशन कार्ड की एक कॉपी छात्रों को अपने पास रखनी होगी। 2021 में मैट्रिक परीक्षार्थियों को यह निर्देश मिला है। Bihar board के मैट्रिक परीक्षार्थी डम्मी रजिस्ट्रेशन कार्ड की गड़बड़ी में सुधार 26 जुलाई तक जो है कर सकते हैं। बोर्ड ने स्कूल प्रभारियों के साथ ही परीक्षार्थियों, और यहाँ पर आप क्लियरली जो है देख सकते हैं परीक्षार्थियों और अभिभावकों को भी इस संबंध में निर्देश दिया है। सबसे पहली बात तो आप लोगों ने देख लिया कि 26 जुलाई तक आप लोग जो है रजिस्ट्रेशन कार्ड में सुधार करवा सकते हैं। मैट्रिक परीक्षार्थियों के लिए यह बताया गया है। तो जो लोग नहीं करवाएं तो वो लोग जो जरूर जो है करवा लीजिएगा डम्मी रजिस्ट्रेशन कार्ड में सुधार। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ऑनलाइन गड़बड़ी में सुधार के बाद छात्रों का मूल रजिस्ट्रेशन कार्ड समिति के वेबसाइट पर जारी किया जाएगा। उसी के आधार पर छात्र छात्राओं का ऑन यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ऑनलाइन भरे जाने वाले परीक्षा फॉर्म को स्वीकार किया जाएगा। जो परीक्षा फॉर्म भरेंगे वो रजिस्ट्रेशन कार्ड के आधार पर ही जो है स्वीकार किया जाएगा। और आपको बता दें कि यहाँ पर जो है क्लियरली बताया गया कि इसी के आधार पर एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा। और इसके बाद आप देख सकते हैं कि बोर्ड के निर, बोर्ड ने निर्देश दिया है कि डमी रजिस्ट्रेशन कार्ड की दो कॉपी आप लोगों को क्या करना, निकलवाना। मैट्रिक और इंटर दोनों के छात्रों को जितने भी मैट्रिक और इंटर का एग्जाम देने वाले 2021 में सभी को आप लोग आप लोग क्या करेंगे, डमी रजिस्ट्रेशन कार्ड का दो कॉपी जो है निकलवाएंगे और इसमें से एक कॉपी स्कूल प्रधान अपने पास रखेंगे और एक कॉपी आप लोग परीक्षार्थी यानी कि आप अपने पास क्या करेंगे, रखेंगे। तो जो भी मैट्रिक और इंटर के परीक्षार्थी हैं 2021 में एग्जाम देने वाले हैं तो आप लोग जो है डमी रजिस्ट्रेशन कार्ड का दो कॉपी निकलवा लीजिएगा, जो एक कॉपी आपके पास रहेगा और एक कॉपी आप लोग जो है अपने स्कूल या कॉलेज के प्रधानाध्यापक के पास आप क्या करेंगे, उसको जमा कर देंगे। तो ये दोस्तों काफ़ी जो है महत्वपूर्ण सूचना है, क्योंकि अगर आप अपने पास नहीं रखते हैं और फिर अगर किसी प्रकार का गड़बड़ी पाया जाता है तो आप जो है चैलेंज नहीं कर सकते हैं कि मेरा तो ठीक था तो गल-, गड़बड़ी कैसे हो करके आ गया। आशा करते हैं कि आज का जानकारी आपको अच्छा लगा होगा। जानकारी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके अधिक से अधिक अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए। और।